कितनों को चर्च आना अच्छा लगता है? आमीन। कितने लोग शनिवार से इंतजार करते हैं कि संडे है, बस सुबह चर्च आना है? आमीन, आमीन। <laughs> बहुत बहुत जरूरी है ये उत्साह, ये इच्छा, परमेश्वर से मिलने की इच्छा हमेशा हमारे अंदर रहनी चाहिए। पिता से मिलना है मुझे आज। हालेलुया। लेकिन कलीसिया में आने से पहले अपने आप को तैयार करना है। हालेलुया। हम संसार से कलीसिया में आ रहे हैं, इसलिए आने से पहले अपने आप को तैयार करिए, अपने आप को जांचिए कि मैं परमेश्वर के योग्य हूं। अभी भी मुझमें कौन सी ऐसी कमी है जो मुझे सिद्धता की ओर नहीं लेके जा रही है। मैं सच कह रहा हूं, परमेश्वर आपको बताएगा। परमेश्वर चाहता है मेरा हर बच्चा सिद्ध बन जाए। आमीन। पहला यूहन्ना चार का सत्रह और अठारह एक वचन देखिए। आपको पता है हम कौन है इस समय धरती पर? हमारी स्थिति क्या है इस धरती पर इस समय? पहला यूहन्ना चार का सत्रह पढ़िए बेटा, आप पढ़े।
इसी इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन हिया हो, क्योंकि जैसा वह है वैसे ही संसार में हम भी है।
आमीन। जैसा वो है, वो कहां पर है इस समय? परमेश्वर के दाहिनी ओर। जैसा वो है, जैसे उसके पास अधिकार है, जैसा उसके पास सामर्थ है, वैसे ही हम इस समय धरती पर हैं। आप जानते हैं आप कौन हैं? आपकी स्थिति परमेश्वर की दृष्टि से परमेश्वर आपको कैसे देखता है? जैसा वो है वहां, वैसे ही हम भी इस समय संसार में हैं। क्या आप ऐसा सोच के चलते हैं क्या? आमीन। हालेलुया। जांचिए अपने आप को। प्रभु यीशु आने वाला है बहुत जल्द।
आप लोग टीवी न्यूज़ देखते होंगे, इजराइल की क्या हालत है आप लोग देख रहे हैं, और ये बढ़ती जाएगी। आज मेरे पास एक वीडियो आया, ईरान की संसद में जो वहाँ के संसदीय दल के नेता हैं वो लोग इजराइल की मौत के लिए प्रचार कर रहे हैं, इजराइल को मारो। मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा। ईरानीज, हालेलुया। परमेश्वर इब्राहिम को कहां से लेकर आया था पता है आपको? हालेलुया, उर देश से। उर देश कहां पर है? ईरान में। हालेलुया। कोई कुछ नहीं कर पाएगा इजराइल का। आमीन। इजराइल परमेश्वर का दिल है, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। इजराइल नाम उसका दिया हुआ है। किसको दिया इजराइल नाम? याकूब को। Praise the Lord, hallelujah. कि तुम आज से इजराइल हो, मेरा देश, मेरी प्रजा। आप पता कौन है? आप इजराइलीज हैं, आप इजराइलीज हैं, आप प्रभु के लिए हैं, आपको प्रभु ने चुना है। हालेलुया। इसलिए अपनी स्थिति को मत देखिए। जब दुनिया, जब आप जीते हैं, जब आप चलते हैं इस संसार में, कैसे देखते हैं आप? आपके पास कर्जे भी हो सकते हैं, आप बीमार हो सकते हैं, आपके कोलीग्स आपको परेशान कर सकते हैं, बहुत सी प्रॉब्लम हो सकती है। आप कैसे देखते हैं? अपनी उन परिस्थितियों के मुताबिक अपने आप को देखते हैं या परमेश्वर ने जो आपको दिया है उसके मुताबिक देखते हैं? मैं परमेश्वर में मैं कौन हूं? आपके अधिकार कितने हैं? परमेश्वर का सामर्थ्य आपकी रक्षा कह रहा करता है। पहला पतरस एक का पांच, कौन रक्षा करता है आपकी धरती पर? परमेश्वर का सामर्थ। इसलिए पौलुस कहता है, हे पिता परमेश्वर, मेरे मन की आंखों को खोल दे, मेरे मन की आंखों को ज्योतिर्मय कर, ताकि मैं तेरी भलाई को देख सकूं, तेरी कृपा को देख सकूं, तेरे अनुग्रह को देख सकूं। हालेलुया। उस समय यीशु मसीह की सेविकाई के तीन साल हो चुके थे।
अंतिम कुछ महीने रह गए थे। अंतिम महीनों में यीशु मसीह ने अपने चेलों को दो आज्ञाएं दी। तेरह का चौंतीस, जल्दी से पढ़िए।
मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि एक दूसरे से प्रेम रखो, जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसे ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो।
आमीन। किससे कह रहे हैं यीशु मसीह? मुझसे बात करिए, किससे कह रहे हैं? बोलिए, किससे कह रहे हैं? इसका मतलब चेले तब तक एक दूसरे से प्यार नहीं रखते थे। आमीन। अभी ब्रदर ने क्या बताया? प्रेम आधार है। हेलो, प्रेम नहीं रखते थे। अगर आप अपने पड़ोसी से प्रेम नहीं रखते हैं तो आप नहीं जान पाएंगे कि आपका पड़ोसी गिर रहा है, चर्च तो आ रहा है, लेकिन उसके अंदर उसका स्वभाव सही नहीं है, उसके अंदर व्यभिचार है, उसके अंदर घमंड है, Bible तो पढ़ रहा है, क्योंकि आपके अंदर प्रेम नहीं है। प्रेम एक अंदर बोझ लेकर आता है, प्रेम आपके अंदर बोझ पैदा करता है। आमीन। इसलिए चेलों को आज्ञा दी कि एक दूसरे से प्रेम करो। सुझाव नहीं किया, समझाया नहीं कि देखो पतरस, ये यहूदा तो निकल गया है, लेकिन प्लीज एक दूसरे से प्रेम करो। समझाया नहीं, हेलो, आज्ञा दी, you have to, क्योंकि तुम लोगों ने प्रेम नहीं रखा। और यहूदा इस्करियोती लालच के लालच में आकर उसने अपने ईमान को खो दिया। हम कौन है? यीशु में कौन है? उसकी पवित्रता हम में कितनी है? क्या उसकी दीनता, उसकी नम्रता मुझमें है? Praise the Lord. क्या धन्यवाद की आत्मा जो यीशु मसीह ने हमको दी है वो है? चाहे मेरा दुख आता है तब भी मैं धन्यवाद कहता हूं। Praise the Lord. मैं बीमारी में जब उठता हूं तब भी मैं धन्यवाद का शब्द अपने मुंह से निकालता हूं। Praise the Lord. Hello, यही मसीहत है। Praise the Lord. उस आशीष को समझिए। कोई मुझे बताएगा कि यीशु की धार्मिकता क्या है? कोई बताएगा कि यीशु की धार्मिकता क्या है?
मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिए। परमेश्वर की धार्मिकता क्या है? परमेश्वर का वो अनुग्रह जिसके लिए आपने प्रार्थना की, जो ना तो आपको अभी तक मिला है और ना ही आपने उस आशीष को देखा है। हेलो, परमेश्वर की वो आशीष, वो अनुग्रह जो आपके लिए है, लेकिन आपने ना उस आशीष को अभी तक देखा है और ना ही आपने अभी तक उसको पाया है, फिर भी आप विश्वास करते हैं कि वो मेरा है। यह है परमेश्वर की धार्मिकता। मुझे उद्धार मिलने वाला है। Praise the Lord. मेरा उद्धारकर्ता कौन है? यीशु। हालेलुया। अगर मैं विश्वास करता हूं कि यीशु आएगा और मुझे लेकर आएगा, और उस विश्वास के अनुसार मैं जिंदगी बिता रहा हूं, यानी कि मैं परमेश्वर की धार्मिकता के अनुसार चल रहा हूं। परमेश्वर को समझे बिना हम उसकी आज्ञाओं को नहीं मान सकते। यस, आप आज्ञाएं सुनते तो हैं, जब तक आप परमेश्वर को समझेंगे नहीं, आप उन आज्ञाओं को मान ही नहीं सकते। हालेलुया। इसके लिए हमें परमेश्वर को जानना जरूरी है, परमेश्वर को समझना जरूरी है। इसके लिए परमेश्वर ने कलीसिया बनाया है। इसके लिए परमेश्वर ने उसके मन की बात, उसके श्वास इस वाचा की पुस्तक में रखे हैं। हालेलुया। और हमें इन वचनों को ध्यान से समझना है ताकि हम परमेश्वर को समझ सकें। और जिस दिन आप परमेश्वर को समझने लगेंगे, उस दिन उसकी कोई भी आज्ञा आपके लिए बोझिल नहीं होगी। अभी आपके लिए झूठ बोलना भी बोझिल है। अरे यार, धंधा करना, बिना झूठ बोले हम धंधा कैसे चलेंगे? संसार में कैसे रहेंगे बिना झूठ बोले? आमीन। जिस दिन आप परमेश्वर को जान लेंगे ना, उस दिन आप अपना सर कटाने को तो तैयार हो जाएंगे, लेकिन आप झूठ नहीं बोलेंगे। उस दिन आप ऐलान करेंगे कि मेरा सर काटो, लेकिन मैं अंगीकार करूंगा कि यीशु परमेश्वर का पुत्र है।
Praise the Lord. आपको याद है मूसा? अगर आप निर्गमन दो और तीन पढ़ेंगे, परमेश्वर जब मूसा से कह रहा था कि मूसा तुम्हें मेरे लिए काम करना है, और मूसा मना कर रहा था कि मैं आपको नहीं जानता हूं, मैं कैसे काम करूंगा, मैं इतना अच्छा वक्ता नहीं हूं, मेरी ये समस्या है, और आप किसी और को दे दीजिए, मैं नहीं चाहता हूं। क्यों? क्योंकि वो परमेश्वर को समझता नहीं था। उसने मना किया, नहीं मैं नहीं कर पाऊंगा, I am sorry. लेकिन जब मूसा ने परमेश्वर को समझा, जिस दिन उसने परमेश्वर को जान लिया, मैं आपको बताऊं, सिर्फ मूसा ही है पूरी Bible में जो चालीस दिन चालीस रात तीन बार परमेश्वर के सीनै पर्वत पर था और भूखा था, भूखा और प्यासा। आपको पता है, तीन बार चालीस दिन तक, चालीस दिन चालीस रात, क्योंकि वो परमेश्वर को जान गया था, परमेश्वर को समझ गया था। इतनी बड़ी सेविकाई किसी की नहीं थी। तकरीबन इक्कीस बाईस लाख लोग उसके साथ थे, इक्कीस बाईस लाख लोग उसके साथ थे। आज किसी की सेविकाई में पाँच सौ रुपये, पाँच सौ लोग होते हैं तो घमंडी हो जाते हैं कि मेरे पास पाँच सौ लोग हैं। हालेलुया। इक्कीस बाईस लाख, छह लाख तो सिर्फ पुरुष थे। Praise the Lord. इसलिए आप देखिए, जिस दिन उसने परमेश्वर को पहचाना, उसे ना अपनी अपनी बीवी की याद आई, ना अपने बच्चों की याद आई। आप पूरी Bible पढ़ लीजिए, उसने कभी नहीं कहा कि पिता परमेश्वर गर्शोम को कुछ बना दो, एलिएजर को कुछ बना दो, याजक ही बना दो। कहा उसने? नहीं। वो समझ गया था कि परमेश्वर से क्या मांगना है। वो परमेश्वर है। Praise the Lord. अगर तैंतीसवां पढ़ेंगे हम, निर्गमन तैंतीसवां पढ़ेंगे, देखिए ध्यान से पढ़िए, तैंतीसवां क्या कहता है वो, थर्टी, थर्टी थ्री का फिफ्टीन। जब परमेश्वर ने कहा कि मैं तेरे साथ नहीं जाऊंगा, तो क्या कहता है मूसा, यदि तू हमारे साथ ना जाए तो हमें यहां से आगे ना ले जा। नहीं चाहिए कोई भी आशीष, नहीं चाहिए कोई नौकरी, नहीं चाहिए ऐसा धंधा, नहीं चाहिए मेरी ऐसी मिनिस्ट्री जिसमें तू मेरे साथ ना हो।
आमीन। नहीं चाहिए मुझे कुछ भी, मुझे कनान देश नहीं चाहिए, मुझे दूध और शहद में भीगा हुआ नहीं चाहिए, अगर तू मेरे साथ ना जाए। क्योंकि वो समझ गया था परमेश्वर कौन है। हालेलुया। इसलिए उसने अपने बच्चों के लिए नहीं मांगा। हम बहुत छोटी चीजें मांगते हैं परमेश्वर से, बहुत छोटी। मेरी तनख्वाह दस हजार है, पंद्रह हजार हो जाए, मेरा धंधा अच्छा हो जाए, मेरे बच्चे की शादी हो जाए। आप जिस दिन उसको समझ गए ना, आप कुछ नहीं मांगेंगे, आप कुछ नहीं मांगेंगे, कुछ नहीं मांगेंगे। आपका सिर्फ एक ही ध्येय होगा, किस तरीके से मैं परमेश्वर की उपस्थिति में रहूं। हालेलुया। क्योंकि उसी की उपस्थिति में सुख है। सच्चा सुख परमेश्वर की उपस्थिति में है और किसी में नहीं है। इसलिए परमेश्वर के साथ वो जितना रहता था, जब वो नीचे आता था तो उसके चेहरे पर किरणें फूट पड़ती थी। मैं हालेलुया। वो था मूसा। इसलिए जब तक आप परमेश्वर को नहीं पहचानेंगे, आप उसकी आज्ञाओं को पूरा नहीं कर सकते, कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि आप में वो शक्ति नहीं है कि आप उसकी आज्ञाओं को पूरा करें। इसलिए परमेश्वर ने अपनी आत्मा दी है आपको। हालेलुया। यूसुफ समझ गया था कि परमेश्वर कौन है। यूसुफ, उसने एक ही बार सत्रह साल की उम्र में परमेश्वर ने उसे दर्शन दिखाया कि चांद और सितारे तेरे झुकेंगे। आप सोचिए, कभी इस दर्शन के बारे में आपने सोचा है? मैंने आपको पिछली बार भी बताया था। कभी सोचा है आपने इस दर्शन के बारे में कि चांद और सितारे तेरे सामने झुकेंगे? ये हकीकत हो सकती है क्या? कहां झुकेंगे? चांद सितारे कहां आएंगे? हेलो। लेकिन यूसुफ उस दर्शन के मतलब को समझ गया था। अंत तक चांद सितारे उसके सामने झुके क्या?
यूसुफ के सामने झुके। लेकिन यूसुफ जो कि परमेश्वर को समझता था, इसलिए उसने अपने भाइयों से कहा उत्पत्ति 45 में कि तुमने कोई गलती नहीं की है, तुम अपने आप को मत कोसो, तुमने मुझे नहीं बेचा, ये परमेश्वर की योजना है कि मैं यहां पर आया। वो समझ गया था, वो परमेश्वर को जान गया था। इसलिए तेरह साल तक, एक साल पोतीपर के घर में और बारह साल जेल में रहा और धन्यवाद देता रहा। Praise the Lord. क्योंकि वो जान गया था। और जब उसे मौका मिला पोतीपर के सामने आने का, जब उस रसोई ने कहा कि रसोई ने कहा कि साहब इन ये सपना सुनाता है, और उसको सजा संवार कर बारह साल की जेल काटने वाला इंसान जो बारह साल से जेल में था, उसको बताया गया कि भैया जो तूने भविष्यवाणी की थी, जो तूने दर्शन का मतलब बताया था, इसकी वजह से तुझे राजा के सामने लाया जा रहा है और तेरे बारह साल के नाखून, सारे बाल और अच्छे कपड़े पहना के तुझे राजा के सामने लाया जा रहा है। लेकिन जैसे ही वो राजा के सामने आया, राजा ने कहा कि अरे भाई तू तो दर्शनों का मतलब बताने वाला है। कहता मैं कुछ नहीं हूं, मेरा परमेश्वर बताता है। आमीन। आप जितने दीन बनेंगे उतना परमेश्वर आपको उठाएगा। बारह साल की कैद थी, वो सोच सकता था कि अरे यार फिरौन के सामने मौका मिला है, अपने आप को थोड़ा सा ऊंचा उठाऊं मैं। हाँ साहब मैंने बताए थे आपको रसोई का और पिलाने हाल वाले के, मैंने ही बताया सर, मैंने उनको बताया था सर कि एक मर जाएगा और एक आपके संग रहेगा, मैं ही बता रहा था। नहीं, मैं नहीं, जो परमेश्वर को समझ गया वो अपने अंदर मैं नहीं लाता है। मैं नहीं, मुझ कुछ, मैं कुछ भी नहीं हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं। हालेलुया। ना मेरे अंदर बुद्धि है, ना मेरे अंदर सूरत है, ना सीरत है, कुछ भी नहीं है, मैं कुछ भी नहीं हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं। तू मेरे साथ है तो मैं तेरी कृपा और तेरे अनुग्रह को समझ पा रहा हूं। हालेलुया। तो जब तक आप परमेश्वर को नहीं समझेंगे तब तक आप उसकी आज्ञाओं को पूरा नहीं कर पाएंगे। हालेलुया। आज का जो विषय है बहुत अच्छा परमेश्वर ने दिया है मुझे कि एक हारा हुआ शैतान मसीहों पर कैसे विजयी होता है। हारा हुआ शैतान, शैतान हारा हुआ है, कहां लिखा हुआ, कौन से पद में लिखा है?
कौन से पद में लिखा है हारा हुआ शैतान हारा हुआ है? किसी को नहीं पता। कुलुस्सियों दो का पंद्रह। क्यों नहीं पता तुम लोगों को? कुलुस्सियों दो का पंद्रह क्या लिखा है? और उसने प्रधानताओं और अधिकारियों को अपने ऊपर से उतारकर उनका खुल्लम खुल्ला तमाशा बनाया और क्रूस के कारण उन पर जय जयकार करके ध्वनि सुनाई दी गई। हालेलुया। शैतान का मजाक उड़ाया उसने। तो शैतान हारा हुआ है, शैतान को हरा दिया, शैतान कुछ नहीं कर सकता। आप लोग जो शैतान को याद करते हैं गलत याद करते हैं। शैतान कांट do anything, लेकिन आप शैतान को अहमियत देते हैं। Praise the Lord. क्यों अहमियत देते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो हारा हुआ जो शैतान है वो मसीहों पर कैसे विजयी होता है? हालेलुया। उत्पत्ति सोलह एक और दो हम पढ़ेंगे। यहां पर हाँ,
अब्राम की पत्नी सारै के कोई संतान न थी।
यहां इब्राहिम और सारा के बारे में बात की जा रही है। Praise the Lord. अब इन दो वचनों को ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। हालेलुया। पढ़िए बेटा।
अब्राम की पत्नी सारै के कोई संतान न थी।
हाँ
उसके हाजिरा नाम की एक मिस्री दासी थी। सारै ने अब्राम से कहा, देख, यहोवा ने तो मेरी कोख बंद कर रखी है, इसलिए मैं तुझसे विनती करती हूँ कि तू मेरी दासी के पास जा, संभव है कि मेरा घर उसके द्वारा बस जाए।
हाँ,
सारै की यह बात अब्राम ने मान ली।
हालेलुया। इब्राहिम जो अपना देश छोड़कर आ गया। आपको पता है उर देश बहुत प्रॉस्पेरिटी थी वहां की। उर देश में बहुत प्रॉस्पेरिटी थी, वहां पर टॉयलेट्स हुआ करते थे उस समय। इसी से जान लीजिए कि वो देश प्रॉस्पर था, कोई भिखारी नहीं था। जब इब्राहिम आया तो उसके पास तीन सौ अठारह दास दासी थे, तीन सौ अठारह। जब वो आया तो एक पैसा था उसके पास। तो इब्राहिम को जब परमेश्वर ने ले आया उर देश से निकालकर, तो इब्राहिम सब कुछ छोड़ छाड़ के आ गया। ये सोलहवें अध्याय से पहले अगर आप समझेंगे, बाद में पढ़िएगा कि बारह से चौदह के बीच में, बारह अध्याय से चौदह अध्याय के बीच में परमेश्वर ने चार बार वाचा बांधी थी इब्राहिम से, चार बार, ताकि इब्राहिम परमेश्वर को समझे। इब्राहिम नहीं समझ पा रहा था।
कैसे काम किया शैतान ने? परमेश्वर ने, देखिए एक अगर हम पढ़ें, अगर आप बारह अध्याय पढ़ेंगे उसमें तीन में जल्दी से पढ़िए, बारह का तीन पढ़िए, उसमें एक वाचा बांधी है, जल्दी से पहली वाचा उसने वहां बांधी है, बारह का तीन जल्दी पढ़िए।
जो तुझे आशीर्वाद दे उन्हें मैं आशीष दूंगा और जो तुझे कोसे उसे मैं शाप दूंगा और भूमंडल के सारे कुल तेरे द्वारा आशीष पाएंगे।
हालेलुया। उससे पहले भी एक दो में लिखा हुआ है कि तेरे, तेरे द्वारा जाति बनाऊंगा, तेरा नाम महान करूंगा। Praise the Lord, hallelujah. तो वहां से वो उसको लेकर आता है। फिर उसके बाद बताया कि तू 75 का हो गया है। बारहवें अध्याय में अंत में एक वाचा और बांधी, दूसरी वाचा उसने तेरहवें अध्याय में बांधी, फिर चौदह में बांधी, फिर पंद्रहवें में बांधी। Praise the Lord. लेकिन वो नहीं समझा। हालेलुया। वो वाचा को नहीं समझा और मिस्र से चला गया। कहां चला गया? मिस्र देश। कई बार परमेश्वर चाहता है कि आप वो काम ना करें क्योंकि आप नहीं समझते, आप अपनी बुद्धि से काम लेते हैं कि यहां पर अकाल है भाई, मैं कहां जाऊंगा, अभी मिस्र देश है वहां चलते हैं। परमेश्वर की इच्छा नहीं थी कि इब्राहिम मिस्र देश जाए, क्योंकि हाजरा कहां से आई? मिस्र देश से आई। ये कहां का रीति रिवाज था कि दासी से बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं? मिस्रियों का था। अगर ये पहले ही से ही होता, उस देश से अगर ये रीति रिवाज लेके आता तो सारा के पास बहुत दासियां थी, वो अब तक बच्चा ले लेती। मिस्र से ये आया रीति रिवाज कि साहब दासी से भी आप बच्चा ले सकते हैं। हालेलुया। तो परमेश्वर नहीं चाहता था कि आप मिस्र देश जाएं और वो वहां गया। दूसरा जो परमेश्वर नहीं चाहता था कि लूत को आप साथ लेकर मत आए। परमेश्वर नहीं चाहता था कि इब्राहिम लूत को साथ लेकर आए। कई बार आपकी संगति परमेश्वर को पसंद नहीं है, आप नहीं जानते। परमेश्वर आपसे कुछ कहना चाहता है लेकिन आपसे नहीं कह पा रहा है क्योंकि आपकी संगति गलत है, क्योंकि आप समझ नहीं पाएंगे। आप जब अकेले में हैं तो वो आपको तराशेगा, आपको अपने योग्य बनाएगा। Praise the Lord. तेरहवें अध्याय में आप देखेंगे कि इनको बहुत पैसा मिल गया मिस्र से, लूत को भी और इब्राहिम को भी, और दोनों के चरवाहों में लड़ाई हो गई। और इब्राहिम ने कहा भाई हमको लड़ाई नहीं करनी है, बहुत सारी जमीन पड़ी है भैया, तू जहां देख ले वहां चला जा, और जहां मुझे बन पड़ेगा मैं चला जाऊंगा। और लूत खुश हो गया जैसे कि उसकी इच्छा थी। और लूत ने देखा कि सामने यर्दन नदी का वो ग्रीनरी है, हरे हरे फल पौधे वहां पर हैं, मैं वहां चला जाता हूं। लेकिन वो भूल गया कि वहां सदोम की घाटी भी है।
Praise the Lord. लेकिन जैसे ही वो चला गया, परमेश्वर ने इसकी बुद्धि खोली और इब्राहिम से कहा, तू जहां तक देख सकता है देखे, जितना तुझे जमीन दिख रही है वो सब तेरी, और तेरी ही नहीं तेरे वंश को दूंगा मैं। हेलो, आमीन। वंश के बारे में परमेश्वर ने पहली वाचा बांधी कि तेरे वंश को दूंगा मैं। हालेलुया। क्यों नहीं लूत के सामने बोला? ध्यान से समझिए Bible को। लूत के जाते ही परमेश्वर ने बोला। हालेलुया। तो वो परमेश्वर को समझ नहीं पा रहा था। इसलिए जब पंद्रहवें अध्याय में जब वहां से युद्ध करके आया, जब पंद्रहवां अध्याय छठा पढ़िए, पंद्रह का छठा, जब परमेश्वर ने उससे कहा कि ये चांद सितारे, जितने तेरे चांद सितारे हैं उतना तेरा होगा। पढ़िए बेटा, पांचवा, पांचवा,
और उसने उसको बाहर ले जाके कहा, आकाश की ओर दृष्टि करके तारागण को गिन, क्या तू उनको गिन सकता है? फिर उसने उससे कहा, तेरा वंश ऐसा ही होगा।
आमीन। ये तीसरी वाचा थी जो परमेश्वर ने बांधी। इसी अध्याय में चौथी वाचा भी बांधी कि तेरी जमीन कैसे होगी मेरी। क्यों बांध रहा है परमेश्वर बार बार वाचा? क्योंकि वो परमेश्वर को नहीं समझ पा रहा है। और जब आप परमेश्वर को नहीं समझते ना मेरे भाई मेरी बहन, तो शैतान इजीली आपके जीवन में काम करता है। आपको पता है शैतान के पास आपके जीवन में काम करने के लिए क्या उपाय है पता है? उसके पास है ऑप्शन। जो परमेश्वर ने कहा उसका ऑप्शन वो आपको देगा। परमेश्वर ने कहा कि तुझसे ही बच्चा होगा, उसने आपको ऑप्शन दिया, हाजिरा से भी बच्चा हो सकता है। दस साल हो गए, सोलहवें का अगर हम पढ़ेंगे, सोलहवां तीसरे का पढ़ेंगे, तीसरा वचन पढ़ेंगे, सोलहवां का तीसरा, यानी कि दस साल हो गए उनको वेट करते करते। उसमें लिखा है दस साल हो गए हैं जब से वहां से आए उस देश से, अब तक दस साल हो चुके हैं इब्राहिम और सारे को, अब्राम और सारे को लिखा हुआ है। Praise the Lord. दस, दस वर्ष बीत गए। जब अब्राहम को कनान देश में रहते हुए दस वर्ष बीत चुके थे और स्त्री और सारे ने अपनी मिस्री लौंडी हाजिरा को लेकर अपने पिता अब्राहम को दे दिया। क्यों? दस साल बीत गए। शैतान ने ऑप्शन दिया। ऑप्शन देता है शैतान, आपको नहीं पता। आजकल आप ऑप्शन के अंतर्गत आकर फिसल जाते हैं। यस, परमेश्वर का काम करने का तरीका एक है। हालेलुया।
वो ऑप्शन नहीं देता है, एक काम करना, तुम्हें ये काम करना है, शादी ऐसे होगी, बच्चा ऐसा होगा। लेकिन शैतान आज के लड़के लड़कियों के जीवन में ऑप्शन लेकर आता है। तो शादी नहीं करनी, हमको रहना है, लिविंग रिलेशनशिप लीजिए। शैतान लेकर आया गुलदस्ता लड़के लड़कियों के लिए लिविंग रिलेशनशिप। अरे वाह, अच्छा हाँ, रह सकते हैं, हाँ कुछ प्रॉब्लम नहीं है। हमें समझना है एक दूसरे को, समझना बहुत जरूरी है। और अभी कैसे समझेंगे? ठोक पीट कर समझेंगे? कैसे समझेंगे? एक दूसरे की हड्डियां, दिल, पिस्ता सब निकाल के समझेंगे क्या कि हाँ भाई लिवर कितना बड़ा है, दिल कितना बड़ा है? कैसे समझेंगे? मुझे आज तक ये समझ नहीं आया कि लड़के लड़कियां लिविंग रिलेशन में कैसे समझते हैं। आजकल शादी करने के लिए बोलो भाई लड़के शादी करने, नहीं मैं उस लड़की से शादी करूंगा जिसको समझूंगा। अरे भाई कैसे समझेगा तू? मैंने बोला मैं तेरी मां को आज तक नहीं समझ पाया, <laughs> कैसे समझेगा तू? नहीं समझ सकता। औरत को सोच समझना असंभव है, समझे कि नहीं? नहीं समझ सकते। शादी एक कंप्रोमाइज है। शादी, और एक चीज याद रखिए, किसी की शादी हो कोई मुकम्मल नहीं है। कोई कहे कि साहब मैं पूरा हूं, मेरी पत्नी गलत है, उसके अंदर ये कमी, ये कमी, ये कमी, तो भैया अपनी तरफ भी उंगली उठाओ, तुम्हारे अंदर भी बहुत कमी है। कोई पूर्ण नहीं है, कोई संपूर्ण नहीं है। हालेलुया। तो परमेश्वर ने कहा आदम का विवाह होना चाहिए, मनुष्य का विवाह होना चाहिए। Praise the Lord. विवाह कौन लेकर आया? परमेश्वर। उसका एक ही तरीका है, पति पत्नी एक दूसरे के साथ हो जाएं। लेकिन शैतान ऑप्शन लेकर आया। अच्छा मां बाप नहीं मान रहे हैं, ओके, तो कितने साल की है? अठारह की। मैं इक्कीस साल का हो चुका हूं, चलो हम कोर्ट मैरिज करेंगे। दूसरा ऑप्शन, हेलो, आपको पता है शादी का मतलब क्या है? लड़के लड़कियों का मिलन नहीं होता है, दो परिवारों का मिलन होता है। और शादी एक ऐसी चीज है जिसमें ब्लेसिंग्स सबकी बहुत जरूरी है। जितने भाई बहन आपके शादी के महोत्सव में आ रहे हैं वो आपको ब्लेस करें, आपके लिए प्रार्थना करें।
आपने वो जीवन बिताना है, इसलिए आपको प्रार्थनाओं की बहुत जरूरत है। लेकिन शैतान बताता है लड़के को, कह रहे यार सिर्फ लड़की बहुत है। लड़की कहती है सिर्फ लड़का बहुत है। ये कौन ला रहा है ऑप्शन? शैतान। तो शैतान बहुत आसानी से मसीह जीवन में काम करता है। Praise the Lord. परमेश्वर ने कहा है कि साहब इंसान पसीना बहाए बिना रोटी नहीं खा सकता, पसीना आपको बहाना पड़ेगा। शैतान ऑप्शन लेकर आया, अरे पसीना बहाने की कोई जरूरत नहीं, थोड़ा सा झूठ बोलो, किसी के पैसे खा लो, मांगे तो हत्या कर दो, बस आराम से जिंदगी जियो, दूसरे के पैसों पर जिंदगी जियो। तो परमेश्वर को ना समझकर आप परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मान सकते। हम कभी-कभी परमेश्वर की आज्ञाओं को मानने की कोशिश करते हैं, हम परमेश्वर की आज्ञाओं को पढ़ते हैं, हम परमेश्वर की आज्ञाओं को सुनते हैं और हम उत्तेजित हो जाते हैं, यस ये आज्ञा मेरे लिए, मैं मानूंगा। लेकिन मेरे भाई आप थोड़ा दूर चलते हैं और आप आज्ञाओं को नहीं मान सकते, नहीं मान पाते, क्योंकि आपने परमेश्वर को समझा नहीं है। आपको परमेश्वर को समझना जरूरी है। परमेश्वर क्या चाहता है, परमेश्वर ने क्यों कहा। Praise the Lord. जब सारे ने इब्राहिम के सामने, अब्राहिम के सामने जब कहा था कि हाजरा है और उसे तुम अपनी संतान ले सकते हो, तो क्या अब्राहम नहीं बोल सकता था कि नहीं परमेश्वर ने वाचा बांधी है? क्योंकि उसे समझा नहीं, उसने समझा ही नहीं कि परमेश्वर कह क्या रहा है। वो परमेश्वर पिता परमेश्वर मुझे चांद और सितारे दिखा रहा है कि इतना तेरा वंश होगा। और एक चीज, किसके लिए उसने परमेश्वर की आज्ञा तोड़ी? इश्माइल के लिए। जैसे ही इश्माइल मिला, क्या सारे ने उसको उतना प्यार दिया? आप अगर परमेश्वर के बिना शैतान के द्वारा किसी आशीष को अपने जीवन में पूरा करते हैं ना, वो आशीष आपको फलेगी नहीं, नहीं फलेगी, वो आशीष आपको नहीं फलेगी, क्योंकि परमेश्वर के द्वारा नहीं है वो। और यही, यही अब्राहम जब इब्राहिम बना, ये अब्राहम जब इब्राहिम बना, जब इब्रानियों का पांचवां शब्द उसके नाम में जोड़ा गया तो उसके जीवन में अनुग्रह आया। हालेलुया। और यही इब्राहिम जब परमेश्वर को समझने लगा, आपको याद है उत्पत्ति 22, जब परमेश्वर ने कहा इब्राहिम, उसने कहा मैं यहां हूं, देख तू अपने इकलौते पुत्र जिससे तू प्यार करता है उसे ले जा और जहां मैं बताऊंगा उसे बलि चढ़ा।
आमीन। उसने एक बार भी नहीं पूछा कि क्या परमेश्वर सौ साल के बाद मुझे दिया है आपने मेरा बच्चा और आप ले रहे हैं। एक से पांच के बीच में आप पढ़ेंगे जब, तो उसमें लिखा हुआ जैसे ही परमेश्वर ने कहा कि तू जाके बलिदान चढ़ा, तीसरे वचन में कहता है कि इब्राहिम जल्दी उठ गया। हेलो, क्या लिखा है वचन में? अब्राहिम जल्दी उठ गया, यानी कि ये परीक्षा सुनने के बाद वो सोया। आप सो सकते हैं? अगर आपको सुबह अपने बच्चे का बलि करना है जो सौ साल के बाद मिला है, आप सो पाएंगे? परमेश्वर कहते हैं कि आपकी नौकरी चल, चली जाएगी, आपकी रातों की नींद उड़, उड़ जाएगी। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा जब मैंने पढ़ा और मैंने समझा कि वो जल्दी उठ गया, यानी कि वो सोया। क्यों सोया? क्योंकि वो परमेश्वर को जानता था, वो परमेश्वर को समझता था। आमीन। ये मरणहार, ये मुर्दों को जिंदा करने वाला पिता है। जब मेरी पत्नी सारा की मरी हुई हालत थी, तब इसने उस मरी हुई हालत में जीवन दिया। ये कुछ भी कर सकता है। जिस दिन उसने परमेश्वर को समझना शुरू किया, उसने आज्ञा मानी और वो अपने बच्चे को ले गया मोरिया पर्वत पर। जब तक आप परमेश्वर को नहीं जान पाएंगे ना, आप बोलेंगे तो सही कि मैं परमेश्वर की आज्ञा पे चलता हूं, लेकिन आप पूरी नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप परमेश्वर को समझते नहीं हैं। परमेश्वर ने क्यों कहा? एक अंतिम दो पांच मिनट में फिर खत्म करूंगा। आपको याद है परमेश्वर ने इनका नाम चेंज किए? उत्पत्ति सत्रह पंद्रह और सोलह पढ़िए।
फिर परमेश्वर ने अब्राहम से कहा, तेरी पत, जो ते, पत्नी सारै है उसको तू अब सारै न कहना, उसका नाम सारा होगा।
हाँ, हम्म, हाँ, हाँ, आगे, हम्म,
मैं मैं उसको आशीष दूंगा और तुझको उसके द्वारा एक पुत्र दूंगा, और मैं उसको ऐसी आशीष दूंगा कि वह जाति जाति की मूल माता हो जाएगी
हाँ, आगे, हम्म, आगे, बस।
और उसके वंश में राज्य राज्य के राजा उत्पन्न होंगे।
हालेलुया। यानी कि सारा का मतलब क्या है? जाति जाति की राजमाता, राजाओं की माता। आमीन। यानी कि उसने इब्राहिम को क्या आज्ञा दी कि तू जब अब सारे को सारा बोले तो उसमें यह महसूस करना कि यह राजमाता है। हेलो, ये राजकुमारों की माता है, ये जाति जाति की माता है। क्या बताना चाहता है परमेश्वर इसमें? कभी आपने सोचा है? आप सबके नाम होंगे, आपके बच्चों के नाम आप रखते हैं। पूनम ने अपने बच्चे का नाम बहुत सोच समझ के सामर्थी रखा। Praise the Lord. जब आप अपने बच्चे को बुलाते हैं सामर्थी, तो क्या आप उसमें सामर्थ्य देखते हैं? परमेश्वर चाहता है कि जो कुछ तू बोले उसमें जीवन हो। हालेलुया। जब तू बोले नाम को, हर नाम का एक मतलब है। इनका नाम जॉन है, वो परमेश्वर का जीवन। जब आप उस नाम को लें तो आपके अंदर उस जीवन के महत्व को समझना चाहिए। हेलो, सामर्थ आपकी जबान पर है। जब आप अपने मुंह से बोलें, इसलिए लिखा हुआ अठारह का इक्कीस, नीति वचन अठारह का इक्कीस, कि तुम्हारी जीभ पर मृत्यु जीवन दोनों हैं, जो कोई उसका उपयोग करना चाहता है वो वही उसका फल भोगेगा। कौन भोगेगा फल? जो उसका उपयोग करना चाहता है। हालेलुया। कैसे उपयोग करेंगे आप अपने बच्चे को? जब आप एक नाम से बुलाएं अतुल, अगर आपके बच्चे का नाम है अतुल, महसूस करिए कि अतुलनीय है वो, वो सबसे अलग होगा। परमेश्वर ने उसे अतुल नाम दिया है। हालेलुया। अगर आपके बच्चे का नाम आनंद है, महसूस करिए उसको बुलाते समय कि मेरा बच्चे के जीवन में आनंद, परमेश्वर का आनंद बना रहेगा। आनंद महसूस करिए। लेकिन आप नाम तो रखते हैं आनंद, लेकिन जब बच्चा जैसी मस्ती करता है कि आनंद तेरी तो मैं हड्डियां तोड़ दूंगी, आनंद तेरा सत्यानाश हो, आनंद तू कभी नहीं फलेगा, आप खुद श्राप दे रहे हैं। उसने क्या बोला? इसका नाम सारा है। सारा का मतलब क्या है? राजमाता, राजकुमारों की माता, राजकुमारी, वो राजकुमारी जो हजारों की माता है। यानी कि परमेश्वर तो सामर्थ्य देंगे ही। क्या कहा था कि अगले साल आऊंगा मैं और इसको बच्चा होगा, तो परमेश्वर तो सामर्थ्य देंगे ही, लेकिन इब्राहिम तू भी इसमें देखना शुरू कर दे कि ये राजमाता है।
इसका नाम अब राजमाता है, राजाओं की माता है इसका नाम। तू जब बुलाए तो तू देख कि इससे तू महसूस कर कि इससे राजकुमार पैदा होंगे और हजारों लाखों पैदा होंगे। ये महसूस कर। Praise the Lord. जिस दिन आपने उसके वचनों को महसूस करना शुरू कर दिया, यिर्मयाह उनतीस का ग्यारह, यहोवा की वाणी है कि मैंने, मैं उन कल्पनाओं को, मैं उन योजनाओं को जानता हूं जो मैंने तेरे लिए रची हैं। वो योजनाएं हानि की नहीं है, लाभ की हैं। आमीन। कितने लोग जानते हैं इस वचन को? परमेश्वर कहता है मैं उन योजनाओं को जानता हूं जो मैंने तेरे लिए बनाई हैं, वो हानि की नहीं है, लाभ की हैं। क्या आप अंगीकार करते हैं रोज कि मेरे जीवन में जो भी योजना है वो हानि की नहीं है, लाभ की है। मेरी नौकरी चली गई, लाभ की है। मैं बीमार हूं, कोई बात नहीं। मेरा धंधा डाउन में जा रहा, उसकी योजनाएं लाभ की है। उसने कहा है मेरे लिए कोई भी योजना हानि की नहीं है। इसलिए रोमियो आठ का अट्ठाईस का कहता है जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं उनके लिए हर बात भलाई ही उत्पन्न करती है। हर बात, हर बात आपके जीवन में भलाई उत्पन्न करती है। Praise the Lord. इसलिए महसूस करिए, इसलिए उसको समझने की कोशिश करिए। आज से प्रार्थना करिए कि पिता मैं आपको जानना चाहता हूं, पिता मैं आपको समझना चाहता हूं। मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, खटखटाओगे तो दरवाजा खुलेगा। और प्रेज द लॉर्ड, दरवाजा खुलना है, ढूंढना है उसे, पाना है उसे। घुटने टेकिए। मैं किसी Bible स्कूल में नहीं गया, मेरा टीचर पवित्र आत्मा। मैं रोज घुटने टेक कर प्रभु से कहता हूं बस मुझे बुद्धि दे, मुझे समझ दे, मैं अपने बच्चों को, आई बहनों को क्या दूं तू जानता है। Hallelujah, praise the Lord. वचन बहुत ज्यादा है लेकिन हम आगे बढ़ नहीं पाएंगे क्योंकि लाइट नहीं है। Praise the Lord. मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। हालेलुया। मैं धन्यवाद देता हूं। जो लोग हमारे Youtube पे देख रहे हैं या जूम में हैं, प्लीज़ Youtube वाले सब्सक्राइब करिए और लोगों तक पहुंचाइए। Bible कहती है हमें दूसरों के लिए आशीष का कारण बनना है।
जो आशीष आपको इस वचन से आज मिल रहा है वो दूसरों तक पहुंचा रही है, ताकि परमेश्वर आपको अभिषिक्त करे। मैं आपके लिए प्रार्थना करना चाहता हूँ। हे पिता परमेश्वर, धन्यवाद देता हूँ परमेश्वर इस वचन के लिए। परमेश्वर मैं धन्यवाद देता हूँ, आप महान है, महिमा और आदर के योग्य है परमेश्वर। आपका स्पर्श परमेश्वर देखने वालों पर हो, सुनने वालों पर हो परमेश्वर, ताकि परमेश्वर ये वचन उनके जीवन में उतर जाए परमेश्वर, ताकि परमेश्वर तुझे वो जाने और समझे और तेरी आज्ञाओं को पूरा कर सकें। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, जिनको चंगाई चाहिए उनको चंगाई मिले। यीशु मसीह के नाम से मांगते, धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना अपने सुनी और कबूल की हम सब कहेंगे आमीन। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया, हालेलुया। बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। Praise the Lord, praise the Lord. हम सब खुश हैं, आनंदित हैं। आमीन।